Hi Bachapari, very warm welcome to the channel Shipra Mishra. This is Shipra Mishra and I hope you guys are doing fine. तो आज के इस वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले हैं नाउन, नाउन के टाइप्स और उसके फंक्शंस। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी इंग्लिश बहुत ही वीक है, आप इंग्लिश में प्रोफिशिएंट होना चाहते हो, CUET 2024 लिख रहे हो, CUET का या उसके जैसा कोई एंट्रेंस एग्जाम लिख रहे हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। इनफैक्ट आपको पता है बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम्स और कंपेटिटिव एग्जाम्स, डिफेंस एग्जाम्स के अंदर ग्रामर में पार्ट ऑफ स्पीच पूछा जाता है और पहला टॉपिक हमारा यहाँ पे है नाउन, उसके टाइप्स और उसके फंक्शंस। तो चलो फिर फटाफट से शुरू करते हैं। So noun are words that name a person, place, animal, object, material, idea, emotion, day, etc. So nouns basically क्या होते हैं? नाउन्स होते हैं ऐसे वर्ड्स जो कि नेम करते हैं। यार हर एक, हर एक इंसान, हर एक चीज, हर एक ख्याल, इन सारी चीजों को हम कैसे बताते हैं? नाम लेकर ही तो, मतलब नाम लेकर दर्शाते हैं ना। हर एक चीज का एक नाम होता है। तो नाउन्स एक्चुअली क्या होते हैं? नेमिंग वर्ड्स होते हैं जो नेम करते हैं, ठीक है। किस किस को नेम करते हैं? किसी इंसान को, किसी जगह को, किसी एनिमल को, किसी वस्तु को, किसी मटेरियल को। जैसे कि ये देखो, ये क्या है? स्क्रीन है, ग्लास से बना हुआ है। आइडिया को, किसी विचार को, किसी इमोशन को, किसी दिन को, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसी बहुत सारी, इनफैक्ट हर एक चीज जिसे आप नाम कर सकते हो वो नाउन है। ऑलराइट, चलो आगे बढ़ते हैं। सो, अभी हमारे पास में हमने ये देख लिया कि यार हम नाउन का मतलब होता है वर्ड जो कि नाम करते हो। तो अब ये वर्ड्स कितने टाइप के हो सकते हैं, कितने तरीके के हो सकते हैं, जरा इस पर नजर दे देते हैं। सबसे पहला हमारा आ गया कॉमन नाउन्स। कॉमन नाउन्स क्या होते हैं? Name a general kind, category और species. Example, boy, cow, day, school, village, country, shop, mall, museum, fish, snake, monkey, book, pen, toy. तो अगर हम किसी जनरल कैटेगरी को नाम दे रहे हैं, जैसे सारे जो लड़के हैं, ठीक है, ये सारे लड़के जो हैं ये क्या है? बॉयज है, लड़के हैं, जनरल कैटेगरी। मैं किसी एक सुरेश, रमेश, हिमेश की बात नहीं कर रही हूं, मैं इन जनरल लड़कों की बात कर रही हूं। तो क्या हो गया? बॉय। तो जब हम जनरल कैटेगरी, जनरली किसी को नाम दे देते हैं कि भाई ये स्पीशी, कोई क्या, कोई, अ, कैटेगरी को हमने नाम दे दिया, कोई स्पीशी को हमने नाम दे दिया, तो उसे हम क्या कहते हैं? नाउन कहते हैं, अ, अ, कॉमन नाउन कहते हैं। जैसे बॉय। अब काउ में मैंने अपने काउ का नाम बॉसी रखा है, पर वैसे अगर हम इन जनरल देखें तो इसको क्या बुलाते हैं? इस जानवर को क्या बुलाते हैं? काउ बुलाते हैं, ठीक है। वैसे अगर इन जनरल देखें तो अभी ये जो ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसके अंदर हम पढ़ने जाते हैं उसको हम क्या बुलाते हैं? स्कूल बुलाते हैं।
ठीक है। तो इन जनरल अगर आप किसी कैटेगरी, किसी स्पीशी को नाम दे देते हो तो उसे हम क्या कहते हैं? कॉमन नाउन। फिर आता है आपका प्रॉपर नाउन्स। प्रॉपर नाउन्स कौन से नाउन्स, नाउन्स होते हैं? जो कि स्पेसिफिक नेम कैरी करते हैं। When you name a specific one. For example, वैसे तो मैंने एक ग्रुप में जो लड़के खड़े थे उनको क्या बोला, ये लड़के हैं, बट जब अब मैं उनको स्पेसिफिकली बुलाऊंगी कि ये आमिर है, ये शाहरुख है, ये हिमेश है, ये रमेश है, ये सुरेश है, तो वो क्या हो जाएंगे? प्रॉपर नाउन हो जाएंगे। जब मैंने बोला कि अरे ये जो इंस्टीट्यूशन है यहाँ पर बच्चे पढ़ाई करते हैं, तब वो स्कूल था, पर जब मैंने इसको, अ, प्रॉपर नाम, नाम दे दिया, इसको एक स्पेसिफिक नाम दे दिया कि ये तो डीएवी पब्लिक स्कूल है, अरे ये तो केवी है, ठीक है, तो ये क्या हो गया, मैंने इनको स्पेसिफिक एक नाम दे दिया, तो ये क्या बन गया हमारा प्रॉपर नाउन। ठीक है, जैसे Shishir, Amina, Kerala, Sunday, Max Hospital, Times of India, ये सब क्या है? प्रॉपर नाउन्स। फिर आते हैं आपके कलेक्टिव नाउन्स। अब यार अभी तक हमने कॉमन नाउन किसी भी चीज को डिनोट करने के लिए कि भाई इसका नाम क्या है, इसको कैसे पुकारूं मैं, ये पेन है, ठीक है। फिर मैंने सोचा कि अच्छा ये पेन है, अगर मैं स्पेसिफिकली इसको नाम देना चाहूं तो मैंने बोला ये रेनॉल्ड्स का पेन है। पर अगर यहीं पे मैं किसी चीज के झुंड की बात करूं तो, जब एक लड़के की बात कर रही थी तो मैं उसे बॉय बोल रही थी, एक काव की बात कर रही थी मैं कह रही थी जानवर क्या है कि काव है ये, इसका नाम क्या है, मैंने कहा इसका नाम मैंने लक्ष्मी रखा है, तो ये जानवर काव है। स्पेसिफिकली मैंने बात की कि इसका नाम अब मैंने क्या रखा है, लक्ष्मी रखा है, ये मेरे लिए क्या है, लक्ष्मी है। और यही अगर ये काव एक झुंड में है, बहुत सारी गायें हैं, बहुत सारी गायें, उन्हें क्या कहेंगे? तो जब हम किसी झुंड का नाम रखते हैं, नेम अ ग्रुप और कलेक्शन, जब बहुत सारे चीजों को कलेक्ट करके या फिर बहुत सारी चीजों, अ, लोगों को कलेक्ट करके ग्रुप बनाते हैं, हम जब झुंड की बात करते हैं उन नाउन्स को हम कलेक्टिव नाउन्स कहते हैं। इनके एग्जाम्पल हो सकते हैं जैसे class, flock, bunch, army, herd, pack, swarm, crowd, gang, staff, crew, choir, panel, uh, board, set, um, pride, uh, shoal, fleet, horde, mob. So ये क्या है, ये है सारे के सारे कलेक्टिव नाउन्स, क्योंकि हमने झुंडों के नाम रखे हुए हैं, ये एक ग्रुप, ये एक कलेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फिर आते हैं आपके एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स। अब ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स क्या है, ये जो कि एब्स्ट्रैक्ट को नाम करे, यानी कि ये नाम करते हैं आइडियाज को, आइडियाज जिनको आप सेंस तो कर सकते हो बट not सी, ना आप उन्हें देख सकते हो और टच, उन्हें ना तो आप देख सकते हो ना उन्हें टच कर सकते हो, उन्हें सिर्फ और सिर्फ सेंस किया जाता है। एकदम से अंदर गिटार बज रहा है, घंटियां बज रही है, सेंस कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, ये तो प्यार है, लव है, ठीक है। तो ये देख नहीं सकते, हम टच नहीं कर सकते, ये एक आइडिया है, वो घंटी बज रही है, एकदम गिटार बज रहे हैं और जब एंट्री हो रही है तो हवाएं चल रही है, सो, ये पूरा जो आइडिया है इट्स कॉल्ड लव। तो ऐसा जो आइडिया होता है उस आइडिया के नाम को हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं, ठीक है। तो ये जो आइडियाज के नाम है इन्हें हम क्या कहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स कहते हैं। ये ऐसे, अ, अ, यू नो नाम है जो कि ऐसे चीजों के लिए नाम है, ऐसे आइडियाज के लिए, ऐसे एब्स्ट्रैक्ट्स के लिए नाम है जिन्हें हम फील कर सकते हैं, देख या टच नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल आपका youth, love, thought, childhood, justice, hatred, any, uh, envy, admiration, poverty, honesty, sorrow, ये सब कुछ आपके एब्स्ट्रैक्ट्स में आता है। अब आप यहाँ पर जैसे कि हम लोगों ने ऑलरेडी, um, ये देख लिए हैं, तो अब देखो कुछ कुछ चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है, कुछ कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको खास करके ध्यान रखनी है जब बात आती है आपके नाउन्स की, ठीक है। तो उनमें आपका पहला पॉइंट जो आज अभी हम डिस्कस कर रहे हैं वो देखो क्या है। पहला पॉइंट आपका कहता है proper nouns are sometimes used as common nouns. Proper nouns यानी कि वो वाले नाउन्स जो कि स्पेसिफिक होते हैं, रीटा, सीता, समीर, हम्म? तो स्पेसिफिक नाउन्स को कभी-कभी कॉमन नाउन्स की जैसे यानी जनरल, अ, जनरली या जनरल तरीके से यूज किया जाता है। जैसे कि Amitabh is Gandhi ji of our class, ये गलत है। हम बोल सकते हैं Amitabh is the Gandhi ji of our class. Now here Gandhi ji does not mean Mahatma Gandhi. The word here stands for the possessor of the qualities that Gandhiji is known for, truth and non-violence. Thus, Gandhiji is being used as a metaphorical common noun. तो metaphorical common noun की तरह से यूज किया गया है। एग्जाम्पल देती हूँ मैं आपको, अच्छे से समझाती हूँ, अच्छे से सु-, सुनिएगा। क्या होता है, वैसे तो, अ, महात्मा गांधी एक स्पेसिफिक नाम है, ठीक है, एक इंसान जिसने, अ, हमारे बाकी सारे फ्रीडम फाइटर्स के साथ में खड़े रहकर अपनी लीडरशिप क्वालिटीज दिखाकर हमारे देश के लिए फाइट किया और हमने उसको नाम दिया महात्मा गांधी, ठीक है। अब महात्मा गांधी से हम उन्हें जानते हैं, तो होने को तो ये एक प्रॉपर नाउन है, जैसे कि मेरा नाम है SHIPRA MISHRA, जैसे आपका नाम होगा वैशाली, वैष्णवी, आप लोगों का नाम होगा, तो ये क्या है, ये हमारे नाम है, इससे आप अपने आप को जानते हो, लोग आपको जानते हैं, प्रॉपर नाउन है। पर देखो यार, आप कुछ क्वालिटीज पोजेस करते हो, मेरे अंदर कुछ ऐसी क्वालिटी है जिसकी वजह से आप मेरे को, मेरे को जानते हो, ठीक है, मेरे साथ कनेक्टेड हो। आपके अंदर एक ऐसी क्वालिटी होगी जिसकी वजह से आपको जाना जाता है या आप लोगों से कनेक्ट करते हो। ऐसे ही गांधी जी की क्वालिटीज के लिए उन्हें जाना जाता है। उनकी दो क्वालिटीज जैसे कि सत्य, सत्य के साथ खड़े रहना और नॉन वायलेंस, ठीक है, तो ट्रूथ और नॉन वायलेंस, ये दो क्वालिटीज जो है उनकी, उसके लिए उन्हें जाना जाता है। अब ये जो ट्रूथ और नॉन वायलेंस वाली क्वालिटी है, ये हम लोगों को क्या हुआ, अमिताभ में भी देखने को मिली। हमारे क्लास के अंदर एक बच्चा है अमिताभ, उसके अंदर भी ऐसी ही क्वालिटी है एकदम गांधी जी जैसी। तो हमने गांधी जी जो कि एक प्रॉपर नाउन था उसे एक कॉमन नाउन बना दिया, हमने उसे एक कॉमन नाउन बना दिया, हमने कह दिया Amitabh is the Gandhi ji of our class, यानी जैसी क्वालिटीज गांधी जी के अंदर थी वैसी ही क्वालिटीज अमिताभ के अंदर भी है। तो गांधी जी प्रॉपर नाउन होने के बावजूद मेटाफोरिकली कॉमन नाउन की तरह यूज हो गए। ठीक है, तो यहाँ पर हमने अमिताभ और गांधी जी की क्वालिटीज में सिमिलैरिटीज ड्रॉ कर दी। समझ गए? चलो नेक्स्ट देखो, क्लास, सॉरी, केसेस और फंक्शंस ऑफ नाउन। केसेस और फंक्शंस ऑफ नाउन जो है अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो तब हो जाता है, इनफैक्ट हम प्रोनाउन में भी ये देख रहे होंगे, क्योंकि ये हमारी मदद करता है आगे चल के आपके नरेशंस के अंदर, आपके वॉइस के अंदर। ठीक है, तो आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। Cases and functions of noun में सबसे पहले आता है आपका nominative case. Now what is a nominative case? As the subject of the verb. तो यहाँ पे नॉमिनेटिव केस का मतलब है एक ऐसा नाउन जिसको आप सब्जेक्ट ऑफ द वर्ब की तरह यूज करोगे। अब जब हम सेंटेंस बनाते हैं तो हम सेंटेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट जो कि क्रिया करता है उसको रखते हैं, उसके बाद क्रिया जो कार्य हो रहा है उसको रखते हैं, और फिर आता है ऑब्जेक्ट जिसके ऊपर इसका प्रभाव पड़ रहा होता है। ये जो सब्जेक्ट की जगह पर रखे जाने वाला नाउन होता है, ये सब्जेक्ट की जगह पर जिस नाउन को हम प्लेस करते हैं इसको हम नॉमिनेटिव नाउन कहते हैं। ये नॉमिनेटिव केस होता है नाउन का। Example, Rohan is leaving no stone unturned to make amends for his lapses. तो रोहन जो है वो यहाँ पर कार्य कर रहा है, रात दिन एक कर रहा है, रात दिन एक करने का कार्य कर रहा है। रोहन जो है वो रात दिन एक करने के कार्यों के लिए कारक है, सब्जेक्ट है। तो ये जो नाउन है जो सब्जेक्ट की पोजीशन पे है, इसे हम कौन से केस में कंसिडर करेंगे? नॉमिनेटिव केस। ऐसा ही एक एग्जाम्पल है, Air India has grounded its entire fleet because of a technical snag. अब एयर इंडिया एयरलाइंस है जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से उन्होंने डी बोर्डिंग कर दी थी क्योंकि टेक्निकल इश्यूज थे, तो डी बोर्डिंग उन्होंने की। तो एयर इंडिया क्या है? कारक है, वही तो डी बोर्डिंग करा रहे हैं, तो वो क्या है? वो कारक है। और जब हम सब्जेक्ट की जगह किसी नाउन को रखते हैं तो वो नाउन किसमें होता है? नॉमिनेटिव केस में। फिर आता है आपका ऑब्जेक्टिव। ना ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव केस कौन सा होता है? As the object of the verb और प्रेपोजिशन। जब नाउन को यहाँ पर प्लेस कर दिया जाए, ऑब्जेक्ट वाली जगह पर प्लेस कर दिया जाए, ठीक है, ये मतलब वर्ब का प्रभाव किस पे पड़ रहा है, इस पे पड़ रहा है। तो ये वाली जगह, जिस जगह ऑब्जेक्ट है, जिस जगह प्रभाव पड़ रहा है इस क्रिया का, उस वाली जगह पे जब नाउन होता है तो नाउन ऑब्जेक्टिव केस में होता है। जैसे कि she will tell Hardik to prepare the design. Now Hardik is the object of the verb tell. अब यहाँ पे she will tell किसको बताएगी वो? हार्दिक को बताएगी। क्या बताएगी कि भाई डिजाइन प्रिपेयर कर दो। तो शी क्या है? She subject है, प्रोनाउन है, और यहाँ पर टेल क्या है? टेल वर्ब है, क्रिया है। तो क्या बताएगी, किसको बताएगी? हार्दिक को बताएगी। क्या बताएगी? टू प्रिपेयर दी डिजाइन। तो हार्दिक को बताने वाली है डिजाइन प्रिपेयर करने के लिए। तो हार्दिक वो नाउन है जो ऑब्जेक्ट की जगह पे है, तो ये किसमें हो गया? ऑब्जेक्टिव केस में। ऐसे ही आ गया pour some water from the jar into the glass. Now jar is the object of preposition from and glass is the object of preposition into. अब बच्चों कभी-कभी क्या होता है, आप कंफ्यूज हो जाते हो कि मैम, अ, यू नो वर्ब के अलावा भी ऑब्जेक्ट हो सकता है। जी बिल्कुल हो सकता है। देखिए यहाँ पर ये जो टेल है इसका प्रभाव सीधा हार्दिक पे पड़ रहा था और इस वजह से ये किसका ऑब्जेक्ट था, ये वर्ब का ऑब्जेक्ट था, ठीक है। ऐसे ही ऑब्जेक्ट होता है प्रेपोजिशन का। ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट आपको प्रेपोजिशन के जस्ट बाद देखने को मिलता है। तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट जो है वो आपको प्रेपोजिशन के बाद देखने को मिलता है। हम कह सकते हैं कि प्रेपोजिशन के बाद में लगने वाला नाउन, प्रेपोजिशन के बाद में लगने वाला नाउन जिस पर प्रभाव पड़ रहा हो वो ऑब्जेक्ट होता है उस प्रेपोजिशन का। जैसे यहाँ पर pour some water from the jar, ठीक है, कहाँ से पोर करना है? जार से। कहाँ पर करना है? ग्लास में। तो ये जो जार और ग्लास है ये दोनों ही ऑब्जेक्ट्स हैं, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट्स हैं, और जार और ग्लास क्योंकि ऑब्जेक्ट्स की जगह पे रखे हुए नाउन हैं तो ऐसे में नाउन कौन से केस में है? ऑब्जेक्टिव केस में। ऐसे ही आता है आपका possessive case, that shows possession. ये जो पेन है ये मेरा है। अब ये जो पेन है ये मेरा है, ऐसे ही ऐसे नाउन, ऐसी केस में नाउन का इस्तेमाल करना जो पोजेशन दिखाए, ये दिखाए कि ये चीज बिलोंग करती है, उसे हम पोजेसिव केस बोलते हैं, ठीक है। जैसे we received Seema's invitation on time, हमें सीमा का इनविटेशन टाइम पर मिल गया। The players kits were arranged by the wall, players के किट्स जो है वो वॉल के लगाकर अरेंज किए गए थे। तो यहाँ पर ये जो सीमाज है, सीमा अपॉस्ट्रोफी एस है, प्लेयर्स अपॉस्ट्रोफी एस है, ये दोनों सीमा का, प्लेयर्स के।
ये सीमा का मतलब सीमा का पोजेशन दिखा रहा है, प्लेयर्स का पोजेशन दिखा रहा है। ऐसे में ये जो दोनों नाउन्स है अपोस्ट्रोफी एस के साथ में, ये पोजेसिव केस में है। फिर आता है आपका वोकेटिव केस। वोकेटिव केस क्या है? As an address to someone, ठीक है। अब जब आप किसी को पुकारते हो, अरे सुनना, ऐसे बोलते हैं ना, हम पुकारते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने बोला अरे समीर सुनो, ठीक है, तो मैं अभी पुकार रही हूं, तो जब मैं किसी को पुकारती हूं, जब मैं किसी का नाम लेकर उसे बुला रही हूं, तो मैं कौन से केस में, वो नाउन कौन से केस में है, वो है वोकेटिव केस में, ठीक है, as an address to someone. Examples, Naina get me a pen and a sheet of paper please. अब मैंने नैना को बोला, नैना जाओ मेरे लिए पेन लेकर आओ, एक, अ, अ, शीट ऑफ पेपर भी लेकर आ जाओ प्लीज। अच्छा, friends, Romans, countrymen, lend me your ears. अब मैंने यहाँ पर सबको बु-, मैं सबको बुला लिया और मैंने बोला कि यार प्लीज मेरी बात सुनो, तो मैंने कहा friends, Romans and countrymen, please मेरी बात सुनो। तो यहाँ पर मैं पुकार रही हूँ, तो जब भी मैं किसी को पुकारती हूँ, उसका नाम लेती हूँ, तो उस वक्त वो नाउन कौन से केस में होता है, वोकेटिव केस में। फिर आता है appositive case. Appositive case is as, uh, used और maybe as a parallel description. तो जब हम पैरेलल डिस्क्रिप्शन की तरह, uh, you know, बात कर रहे होते हैं, कोई पैरेलल डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं, तो उसको हम अपोजिटिव केस में, उस नाउन को हम अपोजिटिव केस के अंदर मानते हैं। जैसे Mahira Sheikh the poet is from Mauritius. The Statue of Unity is a magnificent tribute to Sardar Patel, the Iron Man of India. अब यहाँ पे माहिरा शेख का डिस्क्रिप्शन क्या है, द पोएट। अगर मैं ये द पोएट हटा भी दूंगी तो क्या कोई फर्क पड़ेगा? मैं बोल सकती हूँ Mahira Shaikh is from Mauritius, the Statue of Unity is a magnificent tribute to Sardar Patel, बात ही खत्म हो जाएगी। पर ये जो कॉमा लगा के मैंने डिस्क्रिप्शन के लिए नाउन का इस्तेमाल किया है, जैसे माहिरा शेख के लिए पोएट का और सरदार पटेल के लिए the iron man of India का, ये दोनों जो है, ये दोनों डिस्क्रिप्शन देते हैं। पोएट माहिरा के बारे में बताता है और Sardar Patel, uh, uh, sorry, iron man of India Sardar Patel के बारे में बताता है। ये जो डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दिया गया है, इस पोजीशन पे जब नाउन होता है तो इसे हम कहते हैं अपोजिटिव केस। ऑलराइट, फिर आता है आपका subject complement. As a complement after linking verbs be, जैसे कि is, am, are, was, were, become, appear, seem, feel, grow, look, prove, remain, etcetera. तो आप जब भी यहाँ पे कोई भी लिंकिंग वर्ब जैसे कि is, am, are, was, were के बाद में नाउन्स को देखते हो, या फिर आप यहाँ पर become, appear, seem, feel, grow, look, prove, remain, इस तरीके के वर्ड्स के बाद नाउन को देखते हो तो यूजुअली नाउन क्या कर रहा होता है, सब्जेक्ट को कॉम्प्लीमेंट यानी पूरा कर रहा होता है। ठीक है, तो ये यूजुअली ऐसे केस में नाउन क्या कर रहा होता है, अपने सब्जेक्ट को कॉम्प्लीमेंट यानी कंप्लीट कर रहा होता है। तो ऐसे केस में नाउन सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता है। जैसे कि his parents are doctors. His parents, उसके पेरेंट्स क्या है, डॉक्टर्स हैं। He seems to be a sports person. वो कैसा दिख रहा है, वो क्या लग रहा है कि यार ये देखने से स्पोर्ट्स पर्सन लग रहा है। They appear to be gypsies, उनको देखने से लग रहा है कि वो जिप्सीज हैं। तो यहाँ पे आर, सीम्स, अपीयर, इनके बाद में यूज होने वाले ये जो नाउन्स हैं ये एक्चुअली सब्जेक्ट को कंप्लीट कर रहे हैं और इसीलिए ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट्स हैं। फिर आता है आपका ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट देखना, as a complement after a direct object of a verb. तो जब ये एज अ कॉम्प्लीमेंट यूज किया जाए after a direct object of the verb तो उसे हम ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। यानी वर्ब का जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है उसके बाद में नाउन का अगर इस्तेमाल किया जाता है तो हम समझ जाएँगे कि वो ऑब्जेक्ट को कंप्लीट कर रहा है। जैसे कि the committee elected mister Sandhu its president. अब मिस्टर, मिस्टर संधू क्या है, is the direct object of the verb elected, और यहाँ पर इट्स प्रेसिडेंट लिखा हुआ है, ये इट्स प्रेसिडेंट मिस्टर संधू को कंप्लीट कर रहा है। तो देखो यार, यहाँ पे कमिटी ने क्या किया, इलेक्ट किया। किसको इलेक्ट किया, मिस्टर संधू को इलेक्ट किया। ठीक है, तो ये क्या है, मिस्टर संधू क्या है, मिस्टर संधू कहीं ना कहीं यहाँ पे ऑब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट इनका डिस्क्रिप्शन दे रहा है, इनको कंप्लीट कर रहा है। क्या कंप्लीट कर रहा है, इट्स प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट इनको कंप्लीट कर रहा है। तो यहाँ पर प्रेसिडेंट क्या हो गया, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया, क्योंकि मिस्टर संधू के बारे में बता रहा है। The police branded him an impostor. तो अब यहाँ पर ये जो हिम है, ठीक है, ये जो हिम है ये हमारा ऑब्जेक्ट है। अब इस ऑब्जेक्ट को कंप्लीट क्या कर रहा है, इम्पोस्टर कंप्लीट कर रहा है। ये, ये इम्पोस्टर वर्ड यहाँ पर लगकर इस ऑब्जेक्ट के बारे में बता रहा है, तो ये हो गया object complement. They declared Ravi the man of the match. अब ये रवि क्या है, रवि ऑब्जेक्ट है। अब रवि के बारे में हमें मैन ऑफ द मैच बता रहा है, इसे कंप्लीट कर रहा है, इसे कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, तो मैन ऑफ द मैच क्या हो गया, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। अब आते हैं आपके काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन्स। ये बहुत ज्यादा जरूरी है अच्छे से समझना, क्योंकि यहाँ से आपका सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट जो है आगे जब हम कर रहे होंगे वो सॉर्ट हो जाएगा, क्योंकि ये अगर अच्छे से नहीं समझे तो इनके साथ में लगने वाले वर्ब्स भी अच्छे से समझ में नहीं आएँगे। Alright, some nouns can be counted, others can not. भाई कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जिन्हें आप काउंट कर सकते हो, कुछ ऐसे नाम होते हैं जिन्हें आप काउंट कर सकते हो, कुछ नामों को आप काउंट नहीं कर सकते।
Now abstract nouns, as they have no concrete form, are generally uncountable. अब देखो एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो होते हैं यूजुअली क्योंकि इनका कोई कॉन्क्रीट फॉर्म नहीं होता, इन्हें ना देख सकते हो ना टच कर सकते हो, तो ऐसे में ये अनकाउंटेबल रहते हैं। जैसे प्यार, आप काउंट नहीं कर सकते, एक प्यार, दो प्यार, तीन प्यार, चार प्यार। अभी हमने देखा था एक पावर्टी, दो पावर्टी, तीन पावर्टी, नहीं काउंट कर सकते, नहीं कर सकते ना, तो ये क्या है, अनकाउंटेबल है। The other kinds of nouns which exist in concrete form are mostly countable. अब बाकी ऐसे नाउन होते हैं जो कि अपने कॉन्क्रीट फॉर्म में होते हैं, हमें दिख भी रहे होते हैं, हम उन्हें टच भी कर सकते हैं, तो हम काउंट कर सकते हैं, एक पेन, दो पेन, तीन पेन, एक बच्चा, दो बच्चे, तीन बच्चे, चार बच्चे, ठीक है। तो ये हो गए काउंटेबल। तो countable nouns are preceded by indefinite articles जैसे कि ए और an and other determiners such as many, few, number of, each, every, etcetera. So countable nouns ऐसे नाउन्स होते हैं जिन्हें हम काउंट कर सकते हैं और इनके साथ में आप आर्टिकल्स ए और एन का इस्तेमाल कर सकते हो और बाकी डिटर्मिनर्स जैसे कि many, few, numbers of, each, every, इनका भी इस्तेमाल कर सकते हो क्योंकि आप काउंट कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो काउंटेबल नाउन्स के साथ इन डिटर्मिनर्स का इस्तेमाल होता है। एग्जाम्पल्स के तौर पे, A few migratory birds have already nested though winter is yet to set in. Each student was given a chance to speak. ठीक है, तो अभी यहाँ पे हमने देखा कि a few migratory birds, each student, क्योंकि हम इन्हें काउंट कर सकते हैं तो यहाँ पर a few और each student हमने each यहाँ पर लगा दिया क्योंकि हम इन्हें अच्छे से काउंट कर सकते हैं। अब यहीं पे हम बात करते हैं अनकाउंटेबल नाउन्स की। अनकाउंटेबल नाउन्स की अगर हम बात करें तो uncountable nouns take the determiner such as much, little, some, any, a piece of, bags of, scores of, etcetera. Uncountable nouns वो नाउन्स होते हैं जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते और क्योंकि हम उन्हें काउंट नहीं कर सकते इसी वजह से इनके साथ में डिटर्मिनर्स लगते हैं जैसे much, little, some, any, a piece of, etcetera. Some milk is still left in the bottle. अब जैसे कि some milk is still left in the bottle, मैं बता नहीं सकती कितना मिल्क पड़ा है, एक मिल्क पड़ा है, दो मिल्क पड़ा है, नहीं मैं नहीं बता सकती, तो इसीलिए मैंने सम कुछ का इस्तेमाल यहाँ पे किया है। Much water has flowed under the bridge. मैं बता नहीं सकती एक पानी फ्लो कर रहा है, दो पानी फ्लो कर रहा है, तीन पानी फ्लो कर रहा है, इसीलिए मैंने मच का इस्तेमाल यहाँ पर किया है। Number of nouns. So countable nouns can be singular, that is one, or plural, that is more than one. क्योंकि काउंटेबल नाउन्स को हम काउंट कर सकते हैं तो ये सिंगुलर भी हो सकते हैं, कोई एक चीज भी हो सकती है, एक पेन, और मोर देन वन यानी प्लूरल भी हो सकते हैं, ढेर सारे पेन, पेनों का गुच्छा।
अनकाउंटेबल नाउन सिंगुलर ही ट्रीट किए जाते हैं। प्लीज इस चीज को ध्यान रखना, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट में ये काम आएगी, ठीक है। तो आपके जो अनकाउंटेबल नाउन्स होते हैं इन्हें सिंगुलरली ही ट्रीट किया जाता है, इन्हें एक ही ट्रीट किया जाता है क्योंकि हम इन्हें काउंट तो कर नहीं सकते। Nouns make their plural in different ways. अब जब हम समझ गए हैं कि इन दोनों के, आ, आ, you know, आ, क्या मतलब, आ, काउंटेबल सिंगुलर भी होते हैं, प्लूरल भी होते हैं और अनकाउंटेबल सिर्फ और सिर्फ प्लूरल होते हैं, तो ये भी देख लेते हैं कि आखिरकार नाउन जो होते हैं वो अपने प्लूरल्स कैसे बनाते हैं। पहला एक तरीका होता है बाय एडिंग एस। आप क्या करो, सिंपली एस ऐड कर दो, जैसे कि cats, boys, girls, knives, wives, ठीक है। अब देखो यार, वैसे तो नाइफ की स्पेलिंग क्या होती है, तो अगर हम केवल एस ऐड करेंगे तो कुछ इस तरीके से होना चाहिए, है ना, बट ऐसा नहीं है। जब भी एफ या एफ ई के साथ में वर्ड एंड होता है तो हम हमेशा उसे वी ई में चेंज कर देते हैं एस जोड़ने से पहले, ठीक है। तो हम इसको कैसे बना देंगे, नाइफ की सिंगुलर की स्पेलिंग क्या थी, के एन आई एफ ई, तो हमने एफ ई को वी ई बना देना है, के N I V E S, ठीक है। ऑलराइट, इसके बाद में हम प्लूरल बना सकते हैं ई एस जोड़ के। To singular nouns ending in S, double S, S H, C H, A, X, O, O R, O, sorry, और जी, ठीक है। तो हम ऐसे वाले सिंगुलर नाउन्स जो कि S, S S, S H, C H, X, O या जी से एंड होते हैं उनके साथ लगा लेंगे ई एस, जैसे कि buses, classes, marshes, bunches, taxes, mangoes. By changing on ending to A, ठीक है। आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, अच्छा एक तो आपने एस लगा दिया, एक ई एस लगा दिया, ऐसे प्लूरल बन गया। दूसरा आप क्या कर सकते हो, आप एंडिंग चेंज कर सकते हो, ए बना दो, ए लगा दो उसकी एंडिंग, ऑन को क्या बना दो, ए बना दो। तो ऑन को आप क्या बना दोगे, ए बना दोगे, तो वो प्लूरल हो जाएगा। जैसे कि फिनोमिनन, इसका प्लूरल क्या हो गया, फिनोमेना। क्राइटेरियन, इसका प्लूरल क्या हो गया, क्राइटेरिया, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट है by changing U M to A. अगर बाय चांस आपको वर्ड में यू एम देखने को मिलता है तो आप ए में उसे कन्वर्ट कर दो, यू एम हटा के ए लगा दो, तो आपका जो वर्ड है वो प्लूरल बन जाएगा। जैसे कि मीडियम का मीडिया, स्टेडियम का स्टेडिया, फोरम का फोरा, अडेंडम का अडेंडा, इरेटम का इराटा, ठीक है। By changing is I S to E S, अगर आपको कहीं पर भी किसी वर्ड में I S देखने को मिले और आप उसे प्लूरल बनाना चाहते हो तो आप सिंपली उसको ई एस में कन्वर्ट कर दो। जैसे क्राइसिस, अब इसका क्या कर दिया, C R I S E S कर दिया। एनालिसिस, इसका क्या कर दिया, N A N A L Y S E S कर दिया। Oasis, O A S I S को किसमें कन्वर्ट कर दिया, ओ ए एस ई एस में, ठीक है। तो I S जहां जहां दिखा मैंने उसको ई एस बना दिया। बाय चेंजिंग, और कैसे प्लूरल बना सकते हैं हम, by changing a to A E, कहीं पे भी ए देखने को मिले और उसके बाद में हम ए ई जोड़ देंगे तो प्लूरल बन जाएगा। जैसे एल्यूमिना, एल्यूमिने, फॉर्मूला, फॉर्मूले, ठीक है, lacuna, lacunae. Okay, alright. By changing U S to I, अगर आपको यू एस से एंड होता हुआ दिख रहा है वर्ड, आप उसको प्लूरल बनाना चाहते हो, आप उसमें आई ऐड कर दो। जैसे syllabus, syllabi, radius, radii, aluminous, alumni, ठीक है, सॉरी एल्यूमिनी। ऑलराइट, नेक्स्ट देखो, some words remain unchanged in their plural forms. कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो अपने प्लूरल फॉर्म्स में बदलते नहीं हैं, जैसे कि sheep, series, species, deer, fish etcetera. आपको बहुत सारी भेड़ भी दिख जाएगी तो आप शीप्स नहीं बोलोगे, सीरीजेस नहीं बोलोगे, स्पीसीजेस नहीं बोलोगे, डियर्स नहीं बोलोगे, फिशेस नहीं बोलोगे, है ना। ये अपने प्लूरल फॉर्म में बदलते नहीं हैं। Some words change irregularly. कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो बहुत ही इरेगुलरली चेंज होते हैं, इनके आगे एस नहीं लगता है, ये इनकी स्पेलिंग चेंज हो जाती है। जैसे कि मैन का मैन हो जाता है, वुमन का विमेन हो जाता है, चाइल्ड का चिल्ड्रन हो जाता है, गूज का गीज हो जाता है, टूथ का टीथ हो जाता है, फुट का फीट हो जाता है और माउस का माइस हो जाता है, ठीक है। अब देखो टेंथ बोलता है compound words make their plural by changing their keyword into plural form, ठीक है। तो अब यहाँ पर कुछ ऐसे कंपाउंड वर्ड्स, कंपाउंड वर्ड्स का मतलब होता है वर्ड्स जो कि जुड़े हुए हैं, दो वर्ड से मिलकर जो वर्ड बना हुआ है, वो अपने प्लूरल्स कैसे बनाते हैं, अपने की वर्ड्स को प्लूरल फॉर्म में कन्वर्ट करके। जैसे major general, major generals, attorney general, attorneys general, maid servant, maid servants, looker on, lookers on, passer by, passers by, mother in law, mothers in law, man servant, men servants, women ser-, woman servant, women servants.
ठीक है, इस तरीके से ये अपना प्लूरल बनाते हैं। यार मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे ऐसे प्लूरल फॉर्म्स हैं जो हम लोगों को पहले पता नहीं थे, बट मुझे लगता है कि इस क्लास के बाद में आपको आइडिया लग गया होगा और इन्हीं पे क्वेश्चंस बनते हैं वेरियस एंट्रेंस एग्जाम्स में। तो आज के इस क्लास के अंदर हमने सीखा कि नाउन क्या होता है, नाउन कितने प्रकार के होते हैं, हमने काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन सीखे, हमने देखा कि नाउन को प्लूरल कैसे बनाते हैं। ठीक है, अगर आपको ये क्लास पसंद आई तो प्लीज़ ज़रूर अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना, इस क्लास को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी तरीके के और वीडियोस के लिए। मैं आपसे मिलने वाली हूँ अब नेक्स्ट क्लास में, बट एक और चीज़ का आप ख्याल रखेंगे, आपको आज की ये जो पीडीएफ है मेरे Telegram tele learn with Shipra पे मिल जाएगी, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। इसके साथ में अगर आप मेरे नोट्स का एक कंपाइलेशन लेना चाहते हो, सारे नोट्स को एक जगह प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और प्रैक्टिस शीट्स के साथ में आ, लेना चाहते हो, तो मैंने एक बुक भी लॉन्च की है इंग्लिश मेड ईजी, जिसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, उसे जाकर आप चेक कर सकते हो। अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care.